Hello friends, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली बहुत ही टेस्टी ऑमलेट की रेसिपी। आज हम इसे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाने वाले हैं और ये हेल्दी के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, कोई भी इसे बना सकता है। जब भी आपको कुछ खाने का मन हो या हल्की भूख लगी हो या दोपहर वगैरह में आपको कुछ खाना हो तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ईजी रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो ऑमलेट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए कुछ सब्जियाँ। तो यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ प्याज ले लिया है। ये हमारे तीन से चार स्मॉल साइज़ के प्याज है, उसे मैंने बारीक कट कर लिया। टमाटर है, धनिया और हरी मिर्च है। हरी मिर्च मैंने यहाँ पे छः से सात ली है। और यहाँ पे मैंने ले ली है एग। एग आप देख सकते हैं एक बिल्कुल फ्रेश एग है, बिल्कुल भी इसमें क्रैक वगैरह नहीं है। तो यहाँ पे मैंने पाँच एग ले लिए हैं। तो अभी सबसे पहले हम सब्जियों की मिक्सिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें हम सारी सब्जियाँ डालेंगे। उससे क्या है, सब्जियाँ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाती हैं सारी, इसीलिए पहले हम इसमें करेंगे, बाद में हम अंडे को फेंटेंगे, फिर ये सारी सब्जियाँ उसमें मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी, इससे टाइम भी बहुत ज़्यादा बच जाता है, इसीलिए मैं इस तरीके से मिक्सिंग प्रेफर करती हूँ। तो यहाँ पे ये टमाटर मैंने डाल दिए, हरी मिर्च, मैं यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी हरी मिर्च ली है। आप अगर ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप यहाँ पे थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं मिर्च की। धनिया डाल देंगे। तो सारी सब्जियां डल गई। अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमें इसमें कुछ नहीं डालना, नमक वगैरह, खाली इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स हो गई सब्जियां। अब मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है बड़े साइज़ का, उसमें हम अंडे फोड़ कर डाल देंगे। तो दो तीन बार आप इस तरीके से टैप करेंगे और बीच में इस तरीके से इसे फाड़ देंगे तो ये अपने आप ही टूट जाता है। बहुत ही आसान है। तो ये मैंने सारे अंडे यहाँ पे फोड़ दिए हैं। तो अभी डाल देते हैं इसमें सब्जियां। मैं यहाँ पे पांच अंडे बना रही हूँ, तो उसी हिसाब से मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। तो यही आधा चम्मच है। आप अपने एग की क्वांटिटी के हिसाब से नमक की क्वांटिटी को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम डाल देते हैं यहाँ पे हल्दी पाउडर। तो ये हाफ टेबल स्पून से थोड़ा सा कम है, इससे देखने में हमारा ऑमलेट बहुत बढ़िया लगेगा। इसके बाद लाल मिर्च का पाउडर, तो ये आधा चम्मच है। तो ये हमने सारे मसाले डाल दिए। अब हमें अच्छे से फेंटना है। तो अंडे को फेंटते टाइम आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप इसे तब तक फेंटें जब तक कि इसमें ऊपर जो ये बबल्स झाग टाइप का था वो ना आ जाए। बस दो से तीन मिनट आप हम इसे फेंटेंगे तो वो बबल्स टाइप के आ जाएंगे। और ये आप देख सकते हैं इसमें बबल्स टाइप के आने लगे, ये ऊपर झाग आ गया, मतलब कि अंडा हमारा अच्छे से फिट गया। अब हमारी जो ऑमलेट है वो बिल्कुल भी नहीं टूटेगी, बहुत ही बढ़िया बनेगी।
तो अब हम omlet बनाना शुरू करते हैं। ये हमने अच्छे से फेंट लिया। तो अभी मैं यहाँ पे एक तवे में डालूँ रिफाइंड ऑयल। तो ये हमारा छोटे चम्मच से तीन चम्मच ऑयल है। पूरे तवे पर अच्छे से इस तरह से हम फैला देंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। तो अभी इसमें डाल देंगे हम जीरा। तो ये मैं यहाँ पे आधा चम्मच जीरा डालूँ, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है omlet में। और इसे इस तरीके से हम फैला देंगे पूरे में। और ये आप देख सकते हैं जीरा हमारा अच्छे से जो है चटक गया है और ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। तो अब हम फ्लेम को कर लेंगे मीडियम और यहाँ पर अब हम डाल देंगे ये हमारा अंडा। तो ये इस तरीके से हम डालेंगे बीच से और ये अपने आप ही फैल जाता है। तो इसे हमें दो मिनट पकने देना एक साइड, बाद में हम इसे पलटेंगे और दो मिनट उस साइड भी सेंक लेंगे। तो फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है, आप चाहें तो तवे को घुमा घुमा कर भी सेंक सकते हैं, उससे भी पूरे में अच्छे से फ्लेम लगेगी तो अंडा जल्दी पकेगा और हर साइड अच्छे से पक जाएगा। तो इस तरीके से मैं इसे तवे को साइड में कर करके सेंक रही हूँ। तो अभी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से रेडी हो गया, खिसकने लगा है। तो अभी हम इसे पलटते हैं। तो फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो किया है और इसे इस तरीके से हम पलट देंगे। एक ही झटके में पलटना है वरना ये टूट जाता है। तो इसे एक ही झटके में इस तरीके से हमने पलट दिया और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल भी हमारा omlet जो है टूटा नहीं है। इसे भी हम दो मिनट सेक लेंगे। बस इसके बाद हमारा omlet बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसे भी आप चाहें तो उसी तरीके से तवे को इस तरीके से करके सेंक सकते हैं हर साइड ताकि अच्छे से सिक जाए। तो ये हमारा omlet बन गया। अब हम इसे गरम-गरम सर्व करते हैं। तो ये मैं कट करके दिखाती हूँ आपको कितना ज़्यादा फ्लफी बना है और कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। बहुत ही स्पंजी बना है ये। कट करते टाइम में आपको पता चल रहा होगा कितना सॉफ्ट है। तो ये हमारा omlet जो है बनकर तैयार है। आप इसे ब्रेकफास्ट वगैरह में एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही आसान है इसे बनाना और मैंने आपको सारी चीज़ें इस वीडियो में बता दी हैं। तो ये omlet बनाते टाइम बिल्कुल भी टूटेगा भी नहीं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।